गुद मॉनिंग स्टूडेंड एक्सराइज 2.4, question no.5 of 9th class, question no.5 में आपसे पूछा है, factorize करना है, इससे पहले में आपका square की form में था, तो आप easily कर पा रहे थे, but इसमें क्या आपको cube की form में given है, तो इसमें सबसे, इसके different method होते है, कोई किसी तरह से करता, कोई किसी तरह से मैं remainder theorem की help से आपको सिखाऊंगी, easy भी रहेगा, ठीक है, तो यहाँ पे देखो remainder क्या है, 2, it means जो factor हो सकते हैं, वो 2 के क्या हो सकते है, 1 and 2, it means इसकी helps में क्या करूंगी, जो p of x की value है, जो x की value है, वो एक बार 1 रखके देखूंगे, बार 2, अगर 1 पे ही मेरी value satisfy हो जाती है इस value में अगर 1 की value मैं equal to 0 पूट करती हूँ, means यह complete मेरा 0 बन जाता है, तो मेरा factor क्या हो जाएगा, x-1 हो जाएगा, ठीक है, ओके, तो यहाँ से start करते हैं, हम लेके चलेंगे, किस तरह से, ठीक है, तो यहाँ पे 1 है, तो मैं क्या लेके चलूंगी, x plus 1, इसको हम कर रहे है by reminder theorem, okay, reminder theorem से ही करना होता है हमें, अगर आपको easy way में करना है तो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका x plus 1 लेके चलेंगे, क्योंकि value क्या है, positive है, x plus 1 से solve करेंगे, तो क्या जाएगे, x plus 1 is equal to 0, x is equal to minus 1, it means आप इस equation में क्या पूट करके देखोगे, minus 1 पूट करोगे, त p of x के आपका minus 1, तो क्या हो जाएगा, minus 1 की cube, minus 2 into minus 1 का square, minus x plus 2, अब आपको पता है, minus 1 की cube तो minus ही होता है, negative odd power होती है, तो odd ही number आपके पास आता है, minus 2, power positive हो जाएगी, square करेंगे तो positive हो जाएगी, minus 2 की 1 से करेंगे, तो minus 2 आजाएगा, यहाँ पे value put नहीं करी है, हमने, यहाँ पे put करेंगे तो minus 1, plus 2, क्यों कि यहाँ पे x था न, तो क्या गया, minus 1, minus 2, minus minus plus 1, and plus 2, देखो, minus 2 से plus 2, क्या गई value, 0, it means यह बास satisfy हो रही है, यहाँ पे, reminder theorem के help से, it means मैं क्या लिख सकती हूँ, x plus 1 is a factor of this, तो यहाँ पे क्या लिखे देखेंगे, so x plus 1 is a factor of x cube minus 2 x square minus x plus 2, क्योंकि अगर यह इसका factor नहीं होता, तो यहाँ पे value 0 नहीं होती है, आपको पता है, यह इसका multiple होता है, कोई भी किसी का factor होता है, तब यह उसकी value 0 आ सकती है, हाना, तो यहाँ पे start करते हैं, अगर यह इसका factor है, तो हम division theorem से निकाल दे करेंगे, इसको divide करेंगे पहले, क्योंकि cube है तो आपको divide ही करना पड़ेगा, factor आपके पास आ चुका है, x plus 1 को करेंगे, x cube minus 2 x square minus x plus 2, अब देखो आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए x cube, यहाँ पे x already 8 means किस पे जाएगा, x square पे, है ना, x square के x से multiply करूँगी तो क्या जा x square की 1 से multiply करूँगी तो क्या जाएगा, plus x square, अब subtract करेंगी तो क्या जाएगा, आपके पास cancel out, minus 2 minus 1 क्या हो जाएगा, minus 3 x square, minus x plus 2, इस तरह से, अब आपको चाहिए, minus 3 x square, x तो already है, तो 2 minus 1, power में से last करेंगे, 2 minus 1, it means आपको एक तो क्या चाहिए, x चाहिए, second आपको minus का चाहिए, तो minus भी लगा देते हैं, आपको और क्या चाहिए, 3 चाहिए, तो 3 भी लगाएगे, ठीके, तो 3 x, 3 x की x से करेंगे, तो minus 3 x की x से करेंगे, तो क्या जाएगा, minus 3 x square, minus 3 x की plus 1 से करेंगे, तो क्या जाएगा, minus 3 x, solve करेंगे, minus है, plus हो जाएगा, minus है, plus प्लस का 3-1 तो क्या जाएगा 2x प्लस अब देखो एकस यहां पर है एकस यहां पर है तो आपको नहीं चाहिए यहां पर ओली क्या चाहिए 2 तो प्लस का क्या रखेंगे 2 तो क्या जाएगा 2x 2k1 से मल्टिप्लाई करें प्लस 2 माइनस करेंगे तो आपके पास वेक्टर क्या गया एक तो यह हो गया मीन्स एकस प्लस वन एंड एकस स्क्वेयर माइनस 3x प्लस टू अभी आपके पास यह वैल्यू आ चुकी है अब लेकिन आपको फेक्टराइज करना अब स्क्वेयर में तो वैल्यू मैंने आपको करनी बताई है तो इसली अभी आँसे कर लेंगे हम तो इसके फेक्टर करते हैं इसके फेक्टर कैसे करेंगे यहां पे देखते हैं आपके पास वैल्यू है एकस स्क्वेयर माइनस 3x प्लस 2 फेक्टर करेंगे इटमीन समय क्या चीए मल्टिप्ला करें तो आपके पास आना चाहिए 2 and आप इनको addition या subtract करो के आपके पास आना चाहिए minus 3 तो ऐसे number क्या हो सकते बिटे ऐसे number क्या हो सकते अब multiple 2 आना चाहिए तो definitely सी बात 2 ही रहेगा factor तो क्या हो सकता इसका x square minus means 2 into 1 लिखेंगे यहापे 2 और 1 3 हो जाएगा and 2 दोनों को minus लेंगे क्योंकि minus में value चाहिए आपको ठीक है यह भी minus रहेगा यह भी minus रहेगा ठीक है तो यहापे क्या हो जाएगा आपका minus 2 x minus x plus 2 balance करेंगे तो अब देखो यहापे क्या को मना सकता है only you तो x मैंने common लिया, क्या बचा है? x-2 अब यहाँ x-2 यह x-2 है, तो minus का one लेंगे यहाँ पर क्या गए आपके पास? x-2 common है x-2, यहाँ से बचा है x और यहाँ से minus 1 तो factor क्या गए आपके पास? x-1 और यहाँ पर लिखेंगे x-2 x-1 तो यह आपका अंसर हो जाएगा, इस तरह से आपको factor करने ते, ठीक है? तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा question भले ही थोड़ा लेंदी है, पर बिल्कुल मज़ेदार है इस तरह मैं आपको बाकी part भी करा दूँगी थोड़ा सा पहले खुद करके देखेगा, ठीक है? नेक्स्ट वीडियो में आप जो इसके दूसरे part भो कराऊंगी और इसके आपकोद प्रैक्टिस केजिएगा ओके, थेंक्यू, बाबाई, टेक केर